नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, आज देश भर से कई बड़ी Breaking News आ रही है, जिनमें बड़ी खबर है कि कश्मीर दौरे पर आए मोदी के फिरंगी यूरोपियन सांसदों ने दिया मोदी सरकार को करारा झटका। कहा, कश्मीर के अंदर जो भी पाबंदियाँ लगाई गई है, मोदी सरकार उन्हें जल्द से जल्द हटा लें। तो वहीं पर दूसरी बड़ी खबर है पुलवामा हमले को लेकर। जी दोस्तों, पुलवामा हमले की जाँच को लेकर हुआ बड़ा खुलासा, फंस गई मोदी सरकार। तो वहीं पर कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी पुलवामा हमले को लेकर पूछे सवाल। तीसरी बड़ी खबर है, दिल्ली विधानसभा चुनाव में हार के बाद भारतीय जनता पार्टी में बड़ी फूट, बड़े नेताओं के ऊपर उठने लग गए पार्टी के अंदर ही सवाल। जी दोस्तों, आपको पूरी खबर बताएँगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप देश के अंदर निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे देश के अंदर हमारे जैसे पत्रकार जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं उनका मनोबल बढ़े और वो ज़्यादा से ज़्यादा निष्पक्ष पत्रकारिता करके जनता की आवाज़ बन सकें। आज की पहली बड़ी खबर है जम्मू कश्मीर को लेकर। जी दोस्तों, कश्मीर दौरे के ऊपर आए मोदी के फिरंगी यूरोपियन सांसदों ने दिया मोदी सरकार को करारा झटका। कश्मीर यात्रा के बाद यूरोपीय संघ के दूत ने कहा, घाटी से पाबंदियाँ तेजी से हटाई जानी चाहिए। जी दोस्तों, घाटी की ताज़ा यात्रा के बाद यूरोपियन यूनियन ने शुक्रवार को कहा कि भारत ने जम्मू कश्मीर में सामान्य स्थिति बहाल करने के लिए सकारात्मक कदम उठाए हैं, परंतु साथ ही उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ने जो पाबंदियां लगा रखी है उन पाबंदियों को जल्द से जल्द हटाया जाना चाहिए। आपको बता दें दोस्तों कि बीते साल अगस्त महीने में जम्मू कश्मीर को मिले विशेष दर्जे को समाप्त कर दिया गया था और दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख के अंदर बांट दिया गया था। बता दें कि जम्मू से विशेष राज्य का दर्जा वापस लिए जाने के बाद छह महीने बाद वहां की स्थितियों का आकलन करने के उद्देश्य से यूरोपीय यूनियन के राजनयिक सहित 25 विदेशी राजनयिकों का प्रतिनिधित्व मंडल बुधवार को घाटी पहुंचा था और राजनयिकों के इस दौरे का आयोजन केंद्र सरकार की तरफ से किया गया था। इससे पहले जनवरी में 15 विदेशी राजनयिकों का एक दल जम्मू कश्मीर गया था और स्थिति का आकलन किया था। यूरोपियन यूनियन की तरफ से शुक्रवार को जारी बयान के अंदर कहा गया कि भारत सरकार के द्वारा वहां पर इंटरनेट एक्सेस और मोबाइल सेवाओं के ऊपर अभी भी पाबंदी लगाई गई है और साथ ही कुछ राजनीतिक दलों के पार्टियों के जो नेता हैं उनको हिरासत में ले रखा है। तो भारत सरकार के द्वारा और मोदी सरकार के द्वारा इन प्रतिबंधों को तेजी से हटाया जाना चाहिए और साथ ही जिन पार्टियों के नेताओं को हिरासत के अंदर लिया गया है उन्हें जल्द से जल्द छोड़ना चाहिए। यानी मोदी सरकार के द्वारा यूरोपियन सांसदों को करवाए गए दौरे के बाद ये मोदी सरकार के ऊपर ही ये दौरा उल्टा पड़ गया है और वो सभी सांसद कश्मीर के पक्ष में बोलकर मोदी सरकार की खिलाफत कर रहे हैं।
आज की अगली बड़ी खबर है पुलवामा हमले को लेकर। जी दोस्तों, पुलवामा हमले को जांच को लेकर हुआ बड़ा खुलासा, फंस गई मोदी सरकार। जी दोस्तों, कल पुलवामा हमले को एक साल हो गए हैं और इसके बाद राहुल गांधी ने एक ट्वीट करके पूछा कि मोदी सरकार ने एक साल के अंदर क्या जांच की है वो देश के सामने रखें, तो इसके ऊपर मोदी सरकार के पास कुछ भी जवाब नहीं था। जी दोस्तों, आपको बता दें कि पिछले दिनों एक आरटीआई लगाई गई थी जिनके अंदर शहीदों के नाम और जाँच रिपोर्ट सार्वजनिक करने से सरकार ने इनकार कर दिया है। जी दोस्तों, केंद्र सरकार ने पुलवामा हमले से संबंधित जानकारी देने से इनकार कर दिया है। केंद्र ने साफ किया है कि हमले की जांच रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं की जाएगी। और आरटीआई एक्टिविस्ट पीपी कपूर ने गुरुवार को बताया कि उन्होंने जनवरी 2020 को दो आरटीआई सीआरपीएफ के महानिदेशक को भेजकर पांच बिंदुओं के ऊपर सूचना मांगी थी, जिनमें बिंदु निम्नवार थे। हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ के सभी जवानों के नाम और पद बताए जाएं और शहीदों के परिजनों को भारत सरकार के द्वारा दी गई समस्त आर्थिक सहायता का ब्यौरा दी जाए और साथ ही पुलवामा हमले की जांच रिपोर्ट की कॉपी दी जाए, जांच में दोषी पाए गए अधिकारियों की सूची दी जाए और दोषी पाए गए जो अधिकारी हैं उनके ऊपर अभी तक सरकार ने क्या कार्रवाई की है उनके बारे में बताया जाए और साथ ही शहीद जवानों को भारत सरकार शहीद मानती है या नहीं मानती है इनके ऊपर सरकार अपना स्पष्टीकरण दे और सरकार इसके बारे में रिपोर्ट पेश करे। परंतु दोस्तों, आपको बता दें कि अभी तक लगाई गई आरटीआई के अंदर किसी भी प्रकार से सरकार ने कोई भी जानकारी देने से मना कर दिया है। सरकार ने कहा है कि हम इन सब के बारे में कोई भी बात को सार्वजनिक नहीं कर सकते और साथ ही सरकार ने कहा है कि इसके अंदर कोई भी जो दोषी अधिकारी पाया गया है उनका भी नाम सार्वजनिक नहीं कर सकते और साथ में सरकार ने मना किया है कि जो भी जांच की गई अभी तक उनको हम सार्वजनिक नहीं की जा सकती। और आपको बता दें दोस्तों कि राहुल गांधी ने इसको लेकर कल एक ट्वीट करके सवाल भी।